नमस्कार, स्वागत है आपका Sgr Education पे। आज बात करेंगे mimansa Philosophy की कंप्लीट समरी के बारे में। इससे पहले मैंने आपको न्याया की जो है कंप्लीट समरी करवाई थी, अगर आपने नहीं की है तो ज़रूर कर लेना। इस तरीके से मैं ये चाहता हूँ कि जो जितने भी दर्शन हैं उन सबकी हम समरी वीडियोस यहाँ पे डाल दें, ताकि आपको एग्जाम जब आए तो रिवीजन में बहुत हेल्प करे। इसकी मैं प्लेलिस्ट भी बना दूंगा और अगर आपको mimansa और न्याया डिटेल में पढ़नी है तो मैंने Unacademy फ्री क्लासेस में पाँच क्लासेस में आपको करवाई है, जिसके लिंक टेलीग्राम में आपको मिल जाएंगे। अगर आप करना चाहते हैं तो वहाँ पे सर्च करके ज़रूर कर लीजिए, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करके। अभी Unacademy पे हमारे कंप्लीट कोर्सेज शुरू हो चुके हैं जो कि तीन तारीख से शुरू हुए हैं और अब ये चलेंगे तीन महीने के लिए। और कॉमर्स और पेपर वन अगर आप मुझसे पढ़ना चाहते हैं, हम वहाँ डिटेल में तीन महीने में कंप्लीट कोर्स पूरा करेंगे, फिर रिवीजन और क्रैश कोर्स और पीवाईक्यू कोर्सेज भी आपको मिलेंगे। तो आप छः महीने का सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, कोड SGRYT है, ये आपका अमाउंट होगा सब्सक्रिप्शन का। तो Batches में एनरोल कर लीजिए। अगर आप जल्दी स्टार्ट करेंगे तो आपकी तैयारी जो है वो बहुत अच्छे से हो पाएगी और ये ट्वेंटी परसेंट ऑफ का जो सब्सक्रिप्शन है ये आपको पंद्रह जुलाई तक ही मिलेगा। बात करते हैं देखिए सबसे पहले तो आ, mimansa Philosophy के बारे में। mimansa जो है आ, हमने हमेशा देखा है कि देखिए इसके शुरुआत जो है वो होती है दो लोगों से, जो कि प्रभाकर मिश्र और कुमारिला भट्ट। आप सब जानते हैं इन दोनों का कंट्रीब्यूशन indian philosophy में एक बहुत ही ज़बरदस्त कंट्रीब्यूशन रहा है और जमीनी जो है उनसे इसकी mimansa की शुरुआत जो है वो होती है। तो mimansa Philosophy जो है इस पे जो सबसे पहले व्यूज़ आए थे फोर हंड्रेड बीसी में, ये जमीनी के द्वारा जो है वो फाउंड की गई थी और उसके बाद उन्होंने ही mimansa सूत्र दिया था। और इसके बाद उस mimansa सूत्र के जो कमेंटेटर्स थे वो हुए दो लोग, जिनका नाम है प्रभाकर मिश्र और कुमारिला भट्ट। कुमारिला भट्ट के बारे में अगर आपने बहुत सी कहानियां हैं नहीं सुनी है, उन्होंने किस तरीके से बहुत सारे बुद्धिस्ट के जो मॉन्क थे उनको डिबेट्स में हराया था, बुद्धिज़्म को बहुत जो नॉर्थ का सेक्शन है वहाँ से बहुत हद तक कम किया था इंडिया में और वापस हिंदुज़्म की स्थापना जो है वो की थी उन्होंने। और उनका रोल इस मामले में भी बहुत था कि कैसे उन्होंने फिर लास्ट में अपनी जान भी जो है वो इसीलिए दी कि बहुत सारे जो बुद्धिस्ट मॉन्क थे उन्होंने इस बात को लेके उन्हें भड़का दिया था कि तुमने जिनसे सीखा और फिर उन्हीं को हराना शुरू किया तो गुरु चेले की जो परंपरा है तुमने वो ख़राब कर दी। तो कहीं ना कहीं आ, उनको ये बात इतनी चुभ गई कि उन्होंने जो है वो आत्मदाह कर दिया था। और जब वो आत्मदाह खुद का कर रहे थे तब वो जो है शंकराचार्य से मिले थे और उन्होंने ही शंकराचार्य को जो है वो अपने ही चेले के पास भेज दिया था कि अब तुम जाओ और तुम जो है हिंदुइज्म की स्थापना करो, मेरा समय पूरा हो चुका है, मैं तो आत्मदाह करने वाला हूँ। तो जो mimansa की एपिस्टेमोलॉजी है वो आती है कि एक वैलिड नॉलेज वो होती है जो किसी भी तरह के डिफेक्ट से जो है वो पूरे तरीके से फ्री हो, कॉन्ट्रडिक्शन से फ्री हो। और mimansa Philosophy ये कहती है कि हम स्वतः प्रमाणवाद में मानते हैं, जिसे इंट्रिंसिक वैलिडिटी कहा जाता है, और प्रातः प्रमाणवाद एक्सट्रिंसिक वैलिडिटी जिसे कहा कहा जाता है, इसमें वो मानते थे। और इसीलिए न्याया जैसे कि आपने देखा है परसेप्शन, इन्फ्रेंस, कंपैरिजन और टेस्टिमनी में मानती थी, उसकी बजाय जो mimansa Philosophy है वो छः प्रमाण में मानती है, जिसमें कि वो अर्थपत्ति और अनुपलब्धि पीआईसीटी के साथ साथ इन दोनों में भी मानती है। तो टोटल छः प्रमाण में mimansa Philosophy जो है उनकी बिलीफ थी। अब इसके बाद बात ये आती है कि कई बार तो क्वेश्चन सिर्फ यहीं से आ जाता है, लेकिन इसके आगे क्वेश्चन आएगा तो क्या करेंगे। तो जो थ्योरी ऑफ एरर है, क्योंकि हम समरी में हैं तो मैं जल्दी जल्दी ही आपको ये कवर कराऊंगा, अगर आप डिटेल में करना चाहते हैं तो क्लासेस से कर लें। थ्योरी ऑफ एरर में कहा गया कि एरर ना वैलिड नॉलेज के हमेशा खिलाफ खड़ा होगा। तो सभी जो एरर होते हैं ना वो सब्जेक्टिव होते हैं, mimansa Philosophy ये कहती थी। और अगर आपको एरर को एक्सप्लेन करना है तो हम ये कहेंगे कि not to cognise an object as it is, कि आप किसी चीज़ को वैसे नहीं पहचानेंगे जैसी वो है, आप हमेशा उसका अपोज करेंगे। उसका एरर तभी होगा कि एरर एक तो सब्जेक्टिव होगा और चीज़ जैसी है वैसी नहीं पहचानेंगे आप। तो जैसे एक एग्जाम्पल भी दिया जाता है कि आपने रोप को स्नेक समझ लिया, एक रस्सी जो है उसको आपने सांप समझ लिया, तो फिर कई डिफरेंट ओपिनियंस आए डिफरेंट स्कूल ऑफ थॉट्स के द्वारा थ्योरी ऑफ एरर में भी, क्योंकि इसमें प्रभाकर मिश्र का अलग कहना था, कुमारिला भट्ट का अलग कहना था। तो जो पहला इसके अंदर आता है वो आता है यहाँ पे जो थॉट है थ्योरी ऑफ एरर पे, mainly perception, inference, comparison, testimony, postulation, और जो आप सबको पता है कि ये लोग आ, आपके अनुपलब्धि में भी मानते थे, तो इन्होंने थ्योरी ऑफ एरर को कहा ख्यातिवाद। पहला थॉट आता है इसके अंदर, वो आता है थ्योरी ऑफ एरर का, जो कि ख्यातिवाद कहलाती है। और ख्यातिवाद जो था ये मेनली प्रमाणवाद जो है वैलिडिटी ऑफ नॉलेज के अपोज में था। तो बेसिकली ख्यातिवाद एसोसिएटेड है कि इनवैलिड और एरनियस जो नॉलेज मिली है, और यही चीज़ हम बोलते हैं तो इसको कहते हैं एरर, मतलब विप्राय। और ये विप्राय जो थॉट थी वो थी कि एरर और भ्रम जो है वो हमेशा वैलिड नॉलेज का रिवर्स होता है। तो in this case of valid knowledge जो प्रेजेंटेशन ऑफ ऑब्जेक्ट होती है ना वो हमें मिलती है what really is, but in case of error जो है वो हमेशा उसका उल्टा हमें मिलता है। तो ये तो बेसिकली एक स्कूल ऑफ थॉट हो गया। लेकिन इसमें जो दूसरा स्कूल ऑफ थॉट आया वो आया अख्यातिवाद का, और अख्यातिवाद जो है वो दिया था प्रभाकर जो है स्कूल ऑफ थॉट ने। अख्यातिवाद में मेनली ये कहा जाता था कि ये थ्योरी जो है विवेक ख्याति का नाम लेती है। विवेक ख्याति के मतलब प्रभाकर स्कूल ये मानता था कि कोई भी ना इनवैलिड कॉग्निशन नहीं होता है, एक पर्टिकुलर कॉग्निशन जो है वो हो सकता है कि वो लेस देन ट्रू हो, लेकिन वो कभी भी अनट्रू नहीं होता है। और फिर उन्होंने वैलिड कॉग्निशन और मेमोरी दो चीज़ों के बारे में बताया। फिर इसके बाद जो है जो तीसरी चीज आती है वो आती है अन अनिर्वचनीय ख्यातिवाद, और ये जो है वो अद्वैता वेदांतिस्ट जो थे उन्होंने थ्योरी ऑफ एरर प्रपोज की थी। इसमें उन्होंने कहा था कि अगर कोई चीज प्रेजेंट की जाती है ना हमारी सेंसेस से, तो हमारी अविद्या और इग्नोरेंस के कारण जो है वो चीज़ हमें पहचान में नहीं आती है। तो अविद्या जो होती है वो कॉग्नाइजर को कॉग्नाइज नहीं करने देती ऑब्जेक्ट को जैसा वो होता है, उसके विपरीत वो उसको जो है वो ऑब्जेक्ट करता है। तो जो अनिर्वकरणीय ख्यातिवाद है ना, ये बेसिकली अद्वैता वेदांतिन जो थे इनकी तरफ से आया। और यही बेसिकली एक और पार्ट यहाँ पे आ जाता है जो विपरीत ख्यातिवाद होता है, जो कि कुमारिला भट्ट के स्कूल ऑफ थॉट से आया। उसमें उनका ये कहना था कि एरर ना लाई करता है because हम गलत रिलेशन बना लेते हैं ऑब्जेक्ट के बीच में और सेंस ऑर्गन के बीच में, और ऐसा इसलिए होता है कि हम ऑब्जेक्ट जो है जो रियल नहीं है ये समझ लेते हैं। तो जैसे मान लो कि लोग हैं, लोग ना बिलोंग करते हैं different part of the world से और वो उसको एक ही देखते हैं कि भाई सेम मून है, लेकिन रॉन्गली क्लेम कर लेते हैं कि भाई मैंने तो, मैं जहाँ से देखता हूँ मेरा मून अलग है, आप जहाँ से देखते हो मेरा चंद्रमा अलग है। तो अगर वो इस तरीके से देखेंगे तो ये जो है वो थ्योरी ऑफ एरर होगी, जिसे विपरीत ख्यातिवाद कुमारिला भट्ट जो है उन्होंने लेके आए। फिर आते हैं इनकी मेटाफिजिक्स पे। तो ये क्या है कि ये मानते थे प्लुरलिस्टिक रियलिस्ट थे ये एक तरीके के, क्योंकि इन्होंने कहा था कि इन्यूमरेबल ऑब्जेक्ट्स जो है वो एग्जिस्ट करते हैं दुनिया में बहुत सारे, और जितनी सोल होंगी, मतलब जितनी लिविंग बॉडीज है ना उतनी ही सोल्स हैं दुनिया में, इन्फिनाइट और एटर्नल। तो सोल्स को इन्होंने दो तरीके की बताया, एक जो लिबरेटेड है और एक जो लिविंग सोल है। तो इसका मतलब कि जितने शरीर हैं उतनी ही सोल होंगी। और फिर फर्दर इन्होंने ये भी कहा कि they are non perceivable entities, ये आपको दिखती नहीं है, और इसी के जैसे जैसे हेवन और हेल होता है वो भी आपको दिखता नहीं है, और ये नॉन परसीवेबल एंटिटीज है जो एग्जिस्ट करती है दुनिया में। फिर इनका भगवान को लेके क्या विचार था, तो जो mimansa Philosophy थी ना उसने बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस जो है वो वेदों को दी देन द गॉड. तो वेद जो है उन्होंने कहा कि ये एटर्नल प्रिंसिपल्स हैं और एक इंसान की यही ड्यूटी होनी चाहिए कि अगर उसे अच्छी और हेल्दी लाइफ जीनी है तो वो इनको फॉलो करे। God becomes only the name जिसको आप जो है ऑफर करोगे, वर्शिप करोगे और अपने रिचुअल्स जो परफॉर्म करने के लिए। तो उन्होंने यजना को हाईएस्ट सेक्रीफाइस माना और इसीलिए उन्होंने कहा कि yajna is not for the worship to God और the propitiation of God but purification, खुद की अपनी सोल की प्यूरिफिकेशन के लिए करो। तो वो दो तरह के एक्शंस में मानते थे हमेशा कि टू सॉर्ट ऑफ एक्शन जो है वो परफॉर्म किए जाने चाहिए लिविंग सोल के द्वारा। पहला कि जो एक्शन आपके वर्ल्डली प्लेजर्स के लिए हैं, जो भी जीवन में आपको सुख चाहिए, और दूसरे परफॉर्म किए जाने चाहिए क्योंकि गीता में लिखा है। तो इन शॉर्ट जो पहले वाले एक्शन थे वो आपकी ड्यूटी के लिए है, जो आपको संसार में रहते हुए अपनी ड्यूटी निभानी है। और फिर सिंस देयर आर एक्शंस तो अटैचमेंट भी आपकी हो जाएगी वर्ल्डली ऑब्जेक्ट्स के साथ, और इसीलिए फिर अब आप उन अटैचमेंट से भागेंगे, और तो क्योंकि अटैचमेंट में होंगे तो सफरिंग होगी, और इसी सफरिंग से भागने के लिए आपको चाहिएगी liberation. और इस रिगार्ड में mimansa जो फिलोसफी है या मीमांसकन जो है वो ये कहते थे कि जो सेल्फ है ना वो मूव करती है cycle of birth and death में, लेकिन इससे अगर निकलना है तो आपको स्टेट ऑफ liberation ही इससे निकाल सकती है, और सेल्फ को तभी इमेंसिपेशन मिलेगी सभी बॉन्डेज से जो कि माइंड, बॉडी और sense organs and objects of the world से। और यही चीज़ जो है वो सेल्फ की मदद करेगी फ्री रहने के लिए, और वो इस जन्म मरण की जो साइकिल है इससे वो फ्री हो जाएगा। तो in the state of liberation जो है self can not enjoy the experience of pleasure and pain, क्योंकि वो इससे कहीं ऊपर उठ जाता है, प्लेजर और पेन उसके लिए मायने ही नहीं रखता, डिवॉइड ऑफ कॉन्शियसनेस हो जाता है। तो यही बात थी, आई होप आपको अच्छे से समझ में आई होगी, जितना मैं इसे शॉर्ट में करके समरी में समझा सकता था, क्योंकि मैं जानता हूँ कि ये वीडियोज़ एग्जाम से पहले बहुत ज़्यादा काम आने वाली है। तो मैं चाहता हूँ कि अब लगभग सारे ही दर्शन जो है वो उनको लेके हम लोग यहाँ पे उसकी समरी बना दें। तो अगला आप कौन सा देखना चाहेंगे ज़रूर बता सकते हैं, या आपको समझ में अच्छे से आया ये भी बताइए। सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, डेली आपको एक वीडियो मिलती है।